Amines की रिएक्शन बच्चों अब हमने एसिड Anhydride से करानी है। एसिड से हमने एसाइल से हमने करवाई है, अब हम Anhydride की बात करेंगे। तो हमने पहले वन डिग्री अमीन लेना है बच्चों। What is this? This is one degree amine. इसकी रिएक्शन हमने Anhydride से करवानी है। What is anhydride? ये हमारे पास आर सी ओ होता है, यहाँ से भी हम ड्रॉ करेंगे R C O, two molecules of R C O, और इसमें जो लिंकेज होती है वो क्या होती है? ऑक्सीजन की लिंकेज होती है। ठीक है जी, कुछ इस तरह से हमारे पास होता है आर सी ओ ट्वाइस और ये ओ, दिस इज Anhydride. ये हमारे पास क्या होता है? Anhydride. फिर हमने वही बच्चों बात करनी है कि जो Amines की रिएक्शन हमने पहले पढ़ी है कि वो एसिडिक करेक्टर शो करते हैं कि उन्होंने हाइड्रोजन बाहर निकालना है। ठीक है जी, ये हाइड्रोजन सिंपली एक आर सी ओ ओ एच से जुड़ जाएगा। ये लीजिए सर, हम सर्कल कर देते हैं और हमारे पास जो बचता है उसको भी हम ड्रॉ कर लेते हैं। ये लीजिए सर, पहली चीज तो ये बाहर आएगी R C O O H. What is this? This is acid. ये हमारे पास क्या बन रहा है? एसिड बन रहा है हमारे पास। और बचा क्या हमारे पास? R N H C O R. What is this? This is N alkyl acid amide. ठीक है जी, एन अल्काइल एसिड अमाइड हमारे पास बन रहा है। क्लियर हो रहा है? जैसे एसाइल में हमने रिएक्शन में की थी वहां पे हमारे पास सिंपली ये बन रहा था, साथ में एच सी एल एलिमिनेट हो रहा था। यहाँ पर बच्चों हमारे पास एसिड बन रहा है, क्यों? क्योंकि हमारे पास Anhydride गिवन है हमारे पास, तो ये हमारे पास एसिड बनेगा, कार्बोक्सिलिक एसिड। ठीक है जी, चलिए हम इसकी एक एग्जांपल लिख लेते हैं। हमको सिंपली ये आर की जगह पे सी एच थ्री यूज करना है, आप खुद से ट्राई कीजिए। ये आर की जगह पे हम सी एच थ्री ले सकते हैं, हम सी टू एच फाइव ले सकते हैं। यहाँ पर जो अल्काइल ग्रुप्स है इसको भी हम चेंज कर सकते हैं। सी टू एच फाइव लीजिए, सी थ्री एच सेवन लिख लीजिए। एग्जाम्पल्स बच्चों आप खुद से लिख सकते हैं, हमने आपको सोल्यूशन भी दे रखा है, तो हम टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, हम काम की बातें करेंगे। तो अब काम की बात आगे क्या है कि अब मैं इसकी रिएक्शन करवाने जा रहा हूं सेकेंडरी अमीन से। What is this? This is two degree amine. ये हमारे पास टू डिग्री अमीन है, तो कुछ ऐसे होगा। ये लीजिए सर, हमारे पास ये Anhydride है। ठीक है जी, फिर वही बात, हम इसके पास भी एसिडिक हाइड्रोजन है और ये रहा हमारे पास आर सी ओ ओ, तो बनेगा क्या फिर R C O O H plus R two N C O R. What is this? This is N N di alkyl acid amide. ये लीजिए सर, जैसे हमने पिछली वीडियो में किया था एसाइल की, वैसे ही हमने इसके भी नाम लिख रहे हैं साथ में। और फिर बच्चों अगर हम थ्री डिग्री की बात करें, if I am having R three N और उसकी रिएक्शन हम किससे करवाएं, एसिड Anhydride से करवाएं, तो फिर वही चीज बच्चों ये रिएक्शन नहीं दे पाएगा, because three degree amine does not have any hydrogen, और I can say acidic hydrogen इसके पास नहीं है।
ठीक है जी, इसमें बिल्कुल एसिडिक हाइड्रोजन नहीं है तो ये रिएक्शन नहीं दे पाएगा। इसमें एक एसिडिक हाइड्रोजन है तो हमारे पास ये कुछ बनता है हमारे पास N N di alkyl acidamide, और इसके पास दो एसिडमाइड है बच्चों हमारे पास, सॉरी दो एसिडिक हाइड्रोजन है तो इसमें हमारे पास एन अल्काइल एसिडमाइड की फॉर्मेशन हो जाती है। मैं फिर बता रहा हूं बच्चों, अगर आपको एग्जाम में आ रहा है आपको जनरल नहीं लिखना है, आपको एग्जाम्पल लिखना है, या तो आप जनरल के साथ एग्जाम्पल भी दीजिए तो चलता है। अकेला जनरल थोड़ा सा गलत माना जाता है कि क्योंकि हमारे पास आर की जगह पे C H three, C two H five, C three H seven ये अल्काइल ग्रुप्स हमने यूज करके इनमें बात करनी है।